सो फ्रेंड्स, देख सकते हैं लिखा हुआ है All India Institute of Medical Sciences New Delhi. तो दोस्तों एम्स न्यू दिल्ली की तरफ से NORCET का रिक्रूटमेंट यहाँ पे आ चुका है। पूरे भारतवर्ष में जितने भी एम्स हैं, अगर आप लोग इनमें नर्सिंग ऑफिसर बनना चाहते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के नर्सिंग ऑफिसर या फिर हम लोग का स्टाफ नर्स बनना चाहते हैं, तो ये रिक्रूटमेंट आप सभी के लिए यहाँ पे रहने वाला है। और दोस्तों ये NORCET का ये जो रिक्रूटमेंट यहाँ पे जो जारी हुआ, नंबर ऑफ वैकेंसी मैं आपको यहाँ पे इसमें बता देता हूँ। तो तीन हज़ार से भी ज़्यादा पद इसमें यहाँ पे शामिल यहाँ पे कर लिए गए। क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो जो भी कैंडिडेट्स BSc नर्सिंग है, जो भी कैंडिडेट्स GNM डिप्लोमा वाले हैं, जो भी candidates post basic BSc nursing है, आप लोग बिल्कुल यहाँ पे अप्लाई करें। इसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से ऑल इंडिया कैंडिडेट बिल्कुल आप लोग इसमें यहाँ पे आवेदन कर दें। पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं यहाँ पे कवर करने वाला हूँ कि ये नोटिफिकेशन भर्ती का विज्ञापन आपको कहाँ मिलेगा। और इसके लिए बताना चाहता हूँ आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है तो ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए कहाँ जाना होगा, तो ये जानकारी भी मैं आपको यहाँ पे दूंगा। लास्ट डेट आवेदन करने की क्या यहाँ पे रहने वाली है और इसके अतिरिक्त जितनी भी अदर इन्फॉर्मेशन है सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। बने रहे इस वीडियो में। आप चाहें तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और नर्सिंग और पैरामेडिकल स्टाफ हर वैकेंसी की जानकारी आगे भी चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। नर्सिंग ऑल इंडिया वैकेंसीज़ की इन्फॉर्मेशन आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को, बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि एम्स न्यू दिल्ली की तरफ से NORCET का रिक्रूटमेंट है, nursing officer recruitment common eligibility test. तो इसके लिए टेस्ट आपका एग्ज़ाम आपका कंडक्ट यहाँ पे कराया जाएगा। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन यहाँ पे समझा देता हूँ, ज़्यादा समय नहीं लूँगा। क्वालिफिकेशन के में देखिए यहाँ पे लिखा है BSc नर्सिंग, तो इसमें BSc नर्सिंग कैंडिडेट्स बिल्कुल यहाँ पे अप्लाई करें। बीएसटी, BSc पोस्ट सर्टिफिकेट या फिर पोस्ट बेसिक BSc नर्सिंग, तो BSc नर्सिंग भी है और पोस्ट बेसिक BSc नर्सिंग भी है, आप लोग इसमें आवेदन करें। किसी भी राज्य का, किसी भी स्टेट का आपको नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन होना आपका ये ज़रूरी होना चाहिए। और BSc और पोस्ट बेसिक वाले कैंडिडेट्स को कोई भी इसमें एक्सपीरियंस की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। बात करते हैं कुछ और इसमें क्वालिफिकेशन है, तो इसमें जो भी डिप्लोमा कैंडिडेट्स हैं GNM में आप लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। और किसी भी राज्य का, किसी भी स्टेट का नर्सिंग काउंसिल में आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन चाहिए। और GNM वाले कैंडिडेट्स को कम से कम 50 बेडेड हॉस्पिटल्स का आपको दो साल का ये एक्सपीरियंस आप लोगों से यहाँ पे मांगा जा रहा है। और दोस्तों जो भी GNM जो डिप्लोमा कैंडिडेट्स हैं, आप लोगों का एक्सपीरियंस आपकी क्वालिफिकेशन के बाद का ये आपका ये रहना चाहिए। इस बात का उल्लेख इन लाइंस में यहाँ पे लिखा हुआ है। तो BSc नर्सिंग और GNM और पोस्ट बेसिक सभी कैंडिडेट्स इसमें आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए एज लिमिट भी आपको बता दी गई, तो एज लिमिट 18 से 30 साल उम्र यहाँ पे रखी गई। और जो यहाँ पे जो रिजर्व यहाँ पे जो कैटेगरी है आपको एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा।
अब दोस्तों देखिए सैलरी पैकेज के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया सेंट्रल गवर्नमेंट का ये रिक्रूटमेंट रहेगा। सेंट्रल गवर्नमेंट केंद्र सरकार की ये आपकी स्टाफ नर्स या फिर हम लोग कहें नर्सिंग ऑफिसर की ये पोस्ट रहेगी। तो सेंट्रल गवर्नमेंट का ही आपको ये पे स्केल दिया जाएगा, सैलरी आपको दी जाएगी। तो देखिए चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये ये आपको जो है सैलरी जो है पर मंथ बेसिस पे मिलेगी। इसके अतिरिक्त जो है आपको छियालीस सौ रुपये का ग्रेड पे भी आपको इसमें यहाँ पे दिया जाएगा। और ये ग्रुप बी की ये पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है। और एम्स न्यू दिल्ली और जितने भी अदर एम्स हैं सभी के लिए ये आप लोगों के लिए नर्सिंग ऑफिसर का रिक्रूटमेंट रहने वाला है। इसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए फ़ीस यहाँ पे देखिए तीन हज़ार रुपये है जनरल और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए और दो हज़ार चार सौ रुपये एस सी एस टी और जो कैंडिडेट्स ई डब्ल्यू एस वाले हैं आप लोगों को यहाँ पे दो हज़ार चालीस चार सौ रुपये आपको देने होंगे। पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स को कोई भी फ़ीस देने की ज़रूरत नहीं है। ऑनलाइन ऑनलाइन मोड में ही आपको फ़ीस का पेमेंट करना है। और एस सीज और जो एस टी कैंडिडेट हैं, चाहे मेल कैंडिडेट हो चाहे फीमेल कैंडिडेट हो, जैसे आप लोग जो है एग्ज़ाम देंगे तो आप लोगों की जो फ़ीस है वो रिफ़ंड कर दी जाएगी। मीन्स दो हज़ार चार सौ रुपये एस सी और एस टी कैंडिडेट्स को वापस कर दिए जाएंगे जब जो है ये कैंडिडेट्स एग्ज़ाम में शामिल होंगे, एग्ज़ाम देने जाएंगे। इसके बाद देखिए एग्ज़ामिनेशन की डेट बता दी गई तीन जून 2023 सैटरडे के दिन ये आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। इसके लिए आपको अप्लाई करना है, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, मैं आपको इसकी ओर ले चलूँगा अभी थोड़ी देर से। ऑनलाइन आवेदन आपको यहाँ पे करना होगा। और देखिए 12 अप्रैल से अब 5 मई, तो मीन्स 5 मई 2023 शाम के 5 बजे तक का आपके पास यहाँ पे समय है। आप सभी लोग ऑनलाइन आवेदन कर दें। और यदि आपको फॉर्म में करेक्शन करवाना है तो उसके लिए अलग से डेट्स आपको, टाइमिंग्स आपको इसमें यहाँ पे दिए जा रहे हैं। इसमें एज में रिलैक्सेशन है, जैसे कि मैंने आपको बताया था जो रिजर्व यहाँ पे जो कैटेगरी है, आप लोग यहाँ पे एज में रिलैक्सेशन की जानकारी इसमें यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसके बाद जो सबसे महत्वपूर्ण जो जानकारी है वो रहेगी आपकी वैकेंसी टेबल में। तो देखिए पूरे भारतवर्ष में कितने एम्स हैं, देखिए AIIMS Bathinda, AIIMS Bhopal, Bhubaneswar, AIIMS Bibinagar, Bilaspur, AIIMS Deoghar, AIIMS Gorakhpur, AIIMS Jodhpur, नीचे आते हैं हम लोग यहाँ पे एम्स कल्याणी। तो ऐसे ऐसे करके देखिए करीब करीब ही 18 एम्स रहने वाले हैं। इन सभी 18 एम्स में करीब करीब जो है 3000 प्लस पोस्ट यहाँ पे नर्सिंग ऑफिसर की रहेंगी। तो आखिर का ये जो पेज है थर्टीन नंबर का, जितने भी एम्स हैं सभी में आपको जो है ये पोस्ट बता दी गई, ग्रांट यहाँ पे टोटल करके कितनी वैकेंसी है। तो इस पेज पे आप लोग यहाँ पे लास्ट में देख सकते हैं तीन हज़ार ये पचपन पद जो है इसमें शामिल कर लिए गए। तीन हज़ार पचपन पदों पे ये जो है नॉरसेट का ये रिक्रूटमेंट आयोजित यहाँ पे कराया गया है। और ये जो तीन हज़ार पचपन जो पोस्ट यहाँ पे जो शामिल की गई, इसके अलावा एन I T R D जो इंस्टीट्यूट है उसमें भी नर्सिंग ऑफिसर की है, तो उसमें दो पद अलग से शामिल किए गए, उसका भर्ती विज्ञापन अलग है।
अब दोस्तों देखिए, हम लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। यदि आप लोग गूगल पे एम्स एग्ज़ाम सर्च करेंगे तो एम्स एग्ज़ाम सर्च करने पर जो पहली लिंक आएगी उस पर आप लोग क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से ये आपको ये पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग देखिए, इसको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। लिखा है online registration for nursing officer common eligibility test NORCET four, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप सभी लोग जो है इस पर यहाँ पे क्लिक कर देंगे, कुछ आगे का पेज इस तरीके से यहाँ पे ओपन होगा। न्यू रजिस्ट्रेशन का ये ऑप्शन आपको दे दिया गया। रजिस्ट्रेशन आप लोग जैसे ही करा लेंगे आपको लॉगिन डिटेल्स मिल जाएगी और उस डिटेल्स की मदद से आप लोग जो है अपना पूरा एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप आप लोग कर पाएंगे। नोटिफिकेशन कहाँ मिलेगा तो देखिए, नोटिफिकेशन और एडवर्टीज़मेंट यहीं से मैंने ये जो है भर्ती का विज्ञापन यहाँ पे डाउनलोड किया, आप लोग भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो वैकेंसी की जो भी इन्फॉर्मेशन थी मैंने यहाँ पे कवर की। अच्छा मौका है, बढ़िया ये रिक्रूटमेंट जारी हुआ, तीन हज़ार प्लस POST इसमें यहाँ पे शामिल की गई। BSc nursing, GNM और पोस्ट बेसिक जो BSc nursing कैंडिडेट्स हैं, ये सुनहरा मौका है। सेंट्रल गवर्नमेंट में स्टाफ नर्स या फिर नर्सिंग ऑफिसर की POST चाहते हैं तो इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए नहीं रह सकती। ये अपडेट कैसा लगा, आप चाहें तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरीके से आगे की वैकेंसी की जानकारी पाते रहें। Thank you so much.